दुनिया में ऐसी कई रहस्यमयी जगहें हैं जिनके बारे में लोग नहीं जानते, लेकिन जब इन रहस्यमयी जगहों से पर्दा उठ जाता है तो ये लोगों के लिए एक सनसनीखेज बन जाती है। आज के इस एपिसोड में हम आपको एक ऐसी रहस्यमयी जगह के बारे में बताएंगे जो आपके लिए एक सनसनीखेज से कम नहीं होगी। जी हाँ, आज के इस एपिसोड में हम आपको ऐसे गांव के बारे में बताएंगे जो अंधों का गांव कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर जानवरों से लेकर इंसान तक सभी अंधे हैं। तो चलिए बिना टाइम गवाए आज के इस एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। ये गांव मेक्सिको के प्रशांत महासागरीय क्षेत्र में मौजूद है। इस गांव का नाम tiltepek है। कहा जाता है कि इस गांव में जोपोटेक जनजाति के लोग रहते हैं। ये बात जानकर आपको हैरानी होगी, यहाँ जन्म के समय बच्चे बिल्कुल ठीक होते हैं, लेकिन उसके कुछ दिनों के बाद उनकी आंखों की रोशनी चली जाती है, यानी कि वो अंधे हो जाते हैं। इस गांव में करीब 60 झोपड़ियाँ हैं, जहाँ पर 300 के करीब रेड इंडियन लोग रहते हैं। यहाँ की किसी भी झोपड़ी में खिड़कियाँ और दरवाजे मौजूद नहीं हैं। इस गांव की विचित्र बात यह है कि यहाँ पर सभी लोग अंधे हैं। न सिर्फ इंसान बल्कि कुत्ते, बिल्ली और दूसरे पालतू जानवर भी अंधे हैं। अब आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि यहाँ पर तो सब लोग अंधे हैं, तो यहाँ पर रोज़मर्रा का काम कैसे किया जाता है? तो हम आपको बता देते हैं, यहाँ पर किसी भी घर में बिजली या दीपक मौजूद नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सभी लोग अंधे हैं, तो उन्हें दिन और रात का कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इन लोगों को चिड़ियों की आवाज़ से मालूम पड़ जाता है कि दिन हो चुका है, अब हमें काम के लिए निकल जाना चाहिए। और शाम को जब पक्षियों की आवाज़ें आना बंद हो जाती है तो ये लोग समझ जाते हैं कि अब हमें झोपड़ियों की ओर लौट जाना चाहिए। यहाँ के लोग पत्थरों के बिस्तर पर सोते हैं और खाने में सेम, मक्का और मिर्च खाते हैं। इन लोगों के पास आज भी लकड़ी के बने हुए औजार मौजूद हैं। कहते हैं कि यहाँ पर जन्म के समय बच्चे बिल्कुल ठीक होते हैं, लेकिन कुछ दिन के बाद उनकी आंखों की रोशनी चली जाती है, यानी कि वो अंधे हो जाते हैं। इस गांव में रहने वाले लोग अपने अंधेपन के पीछे की वजह एक शापित पेड़ को मानते हैं। उनका मानना है कि लाउजुएला नाम के एक पेड़ को देखने के बाद यहाँ इंसान से लेकर पशु पक्षी तक सभी अंधे हो जाते हैं। सरकार को जब इन लोगों की बीमारी के बारे में पता चला तो उनका इलाज करने की कोशिश की गई, लेकिन सब कुछ बेकार रहा। वहीं सरकार ने इन लोगों को दूसरे स्थानों पर बसाने की कोशिश की, लेकिन वो भी बेकार रहा, क्योंकि गांव वालों का शरीर दूसरे स्थान पर स्वस्थ नहीं रह सका और उन्हें उनके हाल पर छोड़ना पड़ा। वहीं वैज्ञानिकों का कहना है कि यहाँ के लोगों के अंधे होने का कारण एक प्रकार का कीटाणु है जो एक काली मक्खी के काटने से शरीर में फैल जाता है, जिसके कारण आंखों की नसें काम करना बंद कर देती है और व्यक्ति जल्दी से अंधा हो जाता है। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आने पर अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching.